नमस्कार दोस्तों, वीडियो में हम लोग बात करेंगे rvm के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट है। इसकी फुल फॉर्म यदि हम लोग बात करें तो फुल फॉर्म है रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। काफी इंपॉर्टेंट है और ये मल्टी कंस्टिट्यूएंसी के लिए है। बहुत ही सिंपल तरीके से समझेंगे और हिंदी में भी मैं यहाँ पे आपको समझाऊंगा आखिर इसमें क्या फायदा है, क्या नुकसान है और किन किन नियमों को इसमें संशोधन करना पड़ेगा। तो एग्जाम पर्पस के लिए काफी इंपॉर्टेंट है और एक आम लोगों के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है। इलेक्शन कमीशन जो है एक मशीन बनाने जा रही है। rvm मतलब एक तरह की मशीन है। ये क्या है भाई, देखिए हम लोग अभी फिलहाल evm में जो है वोट देते हैं, आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। आप जाते हो एक जगह पे जिसे हम पोलिंग बूथ कहते हैं, तो जब आप वोट देने जाते हो तो इस तरह की एक मशीन रखी होती है जहां पे यहाँ पे जो सिंबल है तो उस पार्टी की सिंबल वो लगाई जाती है, उसके सामने में उसका नाम लिखा होता है और सामने में एक बटन दबाया जाता है, आप जिसमें बटन दबाना चाहते हो, जो भी पार्टी को आप वोट देना चाहते हो, इसे कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। मगर समस्या क्या है इसमें? समस्या ये है कि बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर हैं, मतलब कि मान लीजिए झारखंड के बहुत सारे वर्कर हैं जो अलग अलग राज्यों में, कश्मीर में, वेस्ट बंगाल में या अलग अलग राज्यों में काम करते हैं। अब वो क्या होता है दिक्कत, वो जब वोट होती है, इलेक्शन होती है, उस टाइम में वो आ नहीं पाते हैं अपने गांव और वोट नहीं कर पाते। इससे वोटिंग परसेंटेज बहुत घट जाती है। सवाल ये उठता है कि कितनी घट जाती है, तो 67.4% जो है मतदान हुआ था 2019 में के आम इलेक्शन में। मतलब लोकसभा का जो इलेक्शन हुआ था, पूरे हमारे देश के लिए लोकसभा का इलेक्शन होता है, आपको पता है, उसमें मात्र 67.4% जो है मतदान हुआ था। अब ये जो सिस्टम लाया जाएगा इसमें क्या होगा मैं बताऊंगा, इससे वोटिंग परसेंटेज बढ़ जाएगी। कैसे बढ़ेगी चलिए हम लोग जान लेते हैं। rvm क्या है भाई, तो rvm के तहत क्या होगा, देखिए एक मशीन बनाई जाएगी जिसमें क्या होगा, मान लीजिए एक मशीन बनाई गई और ये मशीन लगाई जाएगी अलग अलग राज्यों में। मान लीजिए लोकसभा का इलेक्शन हो रहा है तो लोकसभा के इलेक्शन में आपको पता है कि पूरे राज्य में इलेक्शन होता है, ठीक है। तो मान लीजिए मैं दुमका जिले का निवासी हूं जो झारखंड में पड़ता है और मैं रहता हूं वेस्ट बंगाल में, क्योंकि मान लीजिए यहाँ पे मैं जॉब करता हूं। अब यहाँ पे मुझे <clears throat> किसी कारण बस मैं यदि नहीं जा पा रहा हूँ, ठीक है, इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए, मान लीजिए अर्जेंट काम आ गया, छुट्टी नहीं मिल रही है, मान लीजिए नहीं मैं जा पा रहा हूँ, उस कंडीशन में क्या होगा, मुझे एक रजिस्ट्रेशन कराना होगा। हालांकि यह सिस्टम पूरी नहीं लाई गई है, अभी 16 जनवरी को सभी पार्टी को बुलाया गया है कि आइए, इलेक्शन कमीशन ने बुलाया है कि आइए देख लीजिए, क्या अपना फीडबैक दीजिए 31 जनवरी तक। 31 जनवरी तक पूरा फीडबैक दीजिए, कैसे इसको लागू करें, आपकी क्या राय है, <coughs> ये पूरी चर्चा इसमें जो है इलेक्शन कमीशन ने करने को बोला है, ठीक है। अब मैंने कहा कि मान लीजिए मैं वेस्ट बंगाल में रहता हूँ, अब इसमें क्या होगा, रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है कि वोटिंग पूरा लिस्ट बनेगा कि कौन माइग्रेंट है, कौन बाहर में रहते हैं, वो बाहर से वोट देना चाहते हैं, तो उसके लिए एक पूरी लिस्ट बनाई जाएगी और लिस्ट बनाने के बाद पोलिंग बूथ बनाई जाएगी उस स्टेट में। जैसे मान लीजिए वेस्ट बंगाल में मैं अभी रह रहा हूँ फिलहाल, मगर झारखंड का निवासी हूँ, तो वेस्ट बंगाल के लिए मान लीजिए वेस्ट बंगाल में मुझे एक पोलिंग बूथ मिलेगा, वहां पे मैं जाके वोट दे सकता हूँ। अब ये जो rvm बनाई जा रही है मशीन, इस मशीन की खासियत ये भी है कि एक मशीन से, एक पोलिंग बूथ से, एक पोलिंग बूथ से, एक मशीन से नहीं, एक पोलिंग बूथ से बहत्तर, सेवेंटी टू मल्टीपल कंस्टिट्यूएंसी में आप जाके वोट दे सकते हो। मतलब एक ही जगह से एक पोलिंग बूथ बनी और बहत्तर जो मल्टीपल कंस्टिट्यूएंसी है, मतलब जो लोकसभा क्षेत्र हम लोग बात करें, चाहे विधानसभा क्षेत्र में यदि बाद में इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा तो अलग बात की बात है, मगर अगले लोकसभा इलेक्शन में, जो कि हमें पता है कि 2019 का लोकसभा इलेक्शन हुआ था, अगले पांच साल में होता है तो 2024 में मान लीजिए होगा, तो उसमें इसको इम्प्लीमेंट करने की बात हो रही है, ठीक है। अब इसमें इम्प्लीमेंट करने की बात हो रही है तो एक ही पोलिंग बूथ से बहत्तर जो कंस्टिट्यूएंसी है, जो लोकसभा क्षेत्र है, उसमें आप वोट दे पाओगे। तो इसकी एक बहुत बड़ी खासियत इसमें नजर आ रही है। इतना हमने समझ लिया। अब सवाल ये उठता है कि इसका फायदा क्या है। तो फायदा मैंने अभी बताया कि 2019 में 67.4% क्या हुआ था, वोट हुआ था, तो इससे वोटिंग परसेंटेज बढ़ सकती है, क्योंकि 30 करोड़ लोग जो है 2019 में वोट दिए, दिए ही नहीं थे, ठीक है। तो 30 करोड़ में से मान लीजिए कुछ बढ़ेगा परसेंटेज, ठीक है, तो ये चीज है, तो इससे वोटिंग परसेंटेज बढ़ जाएगी। दूसरी चीज यहाँ पे ये है कि 85% जो होता है वो क्या होता है, तो विद इन द स्टेट जो है, राज्यों के भीतर जो है वो प्रवासन होता है। तो प्रवासन तो आप रोक नहीं पाओगे क्योंकि आप जॉब नहीं दोगे, ठीक है, तो प्रवास कैसे रुकेगा। मगर आप इससे, इस सिस्टम को लाके क्या कर सकते हो, वोटिंग परसेंटेज को जरूर बढ़ा सकते हो। चैलेंज क्या है, आखिर इस नियम को आप जो लगाओगे तो इसको लगाने में क्या चुनौती है। पहली चुनौती यह है कि आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि माइग्रेंट वर्कर कौन है, पूरी लिस्ट बनानी पड़ेगी। दूसरी चीज क्या है, आप कैसे इसको लगाओगे, लागू कैसे करोगे, मॉडल बनाओ, कोड ऑफ कंडक्ट कैसे इसको आप जो है कार्यान्वयन करोगे, कैसे आप उसको लागू करोगे, इसके लिए पूरे सिस्टम बनानी होगी। तीसरी चीज क्या है, सीक्रेसी भी बहुत मेंटेन करनी जरूरी है। पूरी लिस्ट बनाओगे आप तो सीक्रेट जो है, या वोटिंग करवाओगे तो सीक्रेट होना चाहिए, पता नहीं लगना चाहिए कौन किसको वोट दे रहा है। अगली चीज <clears throat> अगली चीज ये है कि आप आइडेंटिफाई करोगे तो उसके लिए पोलिंग एजेंट होते हैं। आपको पता है कि जब आप वोट देने जाते हो तो अलग-अलग पार्टीज के वहां पे जो है सिंबल रहते हैं और वहां आप ऑप्शन रहता है कि आप जाके वोट दे सको। अब उसके लिए क्या होता है कि अलग-अलग पार्टियों के पोलिंग एजेंट होते हैं, वो क्या होता है कि जो पोलिंग बूथ होती है वहां पे जाके रहते हैं, ठीक है, ताकि ये पता लगा सके कहीं गड़बड़ी वगैरह तो नहीं हो रही है, कोई एक पार्टी गड़बड़ी तो नहीं कर रही है। तो कई तरह के उसमें कार्य होते हैं उनके। तो सवाल ये उठता है कि मान लीजिए झारखंड की जो मान लीजिए झारखंड में जेएमएम पार्टी है, अब ये जेएमएम तो पूरे इंडिया में तो है नहीं, ठीक है। अब इंडिया में जब नहीं है, मान लीजिए जम्मू कश्मीर या अलग अलग स्टेट में मान लीजिए इलेक्शन होगा तो वहां पे पोलिंग बूथ बनेगी, तो वहां पे पोलिंग एजेंट कैसे जेएमएम का जाएगा या other other state, other other जो रीजनल पार्टी है, मैं जेएमएम से नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो रीजनल पार्टी की या कोई भी पार्टी की कैसे भेजेंगे, ये एक बहुत बड़ा चुनौती है, जिसके लिए 16 जनवरी को यहाँ पे बुलाया गया है इलेक्शन कमीशन के द्वारा कई सारी पार्टियों को, ठीक है। आगे बात करें तो प्रोसेस कैसे होगा रिमोट वोटिंग की, एक बहुत बड़ी समस्या है। कैसे काउंट करोगे आप, ये एक बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है। अब सवाल आगे ये भी उठता है कि कौन-कौन से नियम को संशोधन करना पड़ेगा, क्योंकि मान लीजिए कि आप कोई बना रहे हो रूल, तो उसके लिए आपकी नियमावली बनी हुई है पहले से, उसमें संशोधन करना पड़ता है। तो कौन-कौन सी नियमावली बनी हुई है, तो representation of people act of 1950 और 1951, ये काफी चर्चा झारखंड में भी रहा था, क्योंकि हेमंत सोरेन जी, तो आपको पता है कि इसी नियम के तहत जो है उनके ऊपर केस वगैरह भी चल रहा है। तो ये स-, स-, काफी सारी चीजें हैं, आपको समझ रहे हैं। तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट जिसके तहत रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, जिसमें वोटिंग वगैरह होती है, ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि 1950, 1951 इसके नियमावली को चेंज करना होगा। उसके बाद है कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल। अब इलेक्शन जो रूल्स बनाए गए कि कैसे कंडक्ट होगा अलग-अलग स्टेट में इलेक्शन, उसके लिए बना हुआ है 1961 का, उसको चेंज करना होगा। रजिस्ट्रेशन जो इलेक्ट्रॉन जो रूल्स होते हैं, ठीक है, मतलब हम लोग जो रजिस्ट्रेशन वगैरह कराते हैं, ठीक है, उसको आप चेंज करना पड़ेगा, जो कि 1960 में बना हुआ था। आई होप वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो लाइक शेयर कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ फाइल आप डाउनलोड कर सकते हैं Analyze4u Telegram channel से। आप सर्च करिए Analyze4u Telegram में, मैं मिल जाऊंगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.